राहूल लेसन दे रहे हूं या दूसरी जगा लेने के लिए जाओं लेसन? मोधी जी मैं आपको लेसन देने को मना कर रहा हूं, लेकिन उस रैड में नहीं दूँगा जिस रैड में तुम मांग रहे हो? मोधी जी आप सौधा बाजी बहुत करती हो गाउं की इस सब्जी बजार में कहीं पे भी पूछ लो मुझसे सस्ता अगर कोई लैसन देता हो जागे ले लो आपको 50 रुपे किलो ही लैसन लगेगा इससे कम नहीं लगेगा राहूल तो मैं कुछ और गए रहा हूं 5 रुपे की तो इस गुंचाइस करा रहा हूं 45 रुपे किलो लैसन दे दू नहीं मोधी जी 45 रुपे किलो तो लैसन मैं किसी आल में नहीं दूँगा मुझे से सस्ता कोई भी लैसन बेशता हो इस सब्जी बाजार में जागे ले लो बिल्कुल मना नहीं है मैं नाराज नहीं होंगा अरे मनुहर लाल जी आ गए मनुहर लाल जी क्या चाहिए लैसन अरे राहूल तुम तो बेबाल तुको मनुहर लाल जी को अपनी तरफ बुला रहे हो मैं घरीद के लाया हूँ तीन-चार लोगी लोगी की सबची मुझे बहुत पसंद है राहूं तो ये अधरक और लहसन बेज रहा है लहसन ये अधरक ले लो अरे लहसन अधरक तो नहीं घरीद हूँ अगर लोगी होती तो लोगी घरीद लेता अरे मनुवर लाल जी आलू खरीद लो आलू अभी अभी जमीन से खोद के लाया हूं ताचे ताचे सस्ते लगा दूंगा ले लो आलू अरे योगी जी तुम भी बेबाल तुमें आलू के लिए मनुवर लाल जी के पीछे पड़े हो लेकिन उन्हें लौकी की सबसी चाहिए और सारी की सारी बजार की लौकी मोधी जी ने खरीद ली हाट सही कह रहो सिफराश जिंग जी अरे लालू जी टमाडर क्या रैद पेच रहे हो टमाडर का रैद तो बताओ अगलेज अगर तुम्हें टमाडर खरीदना है तो सामने को आओ, सामने से रैट बताऊंगा, पीछे खड़े हो गया रैट नहीं बताऊंगा तुम तो पीछे खड़े हुए हो, अरे मनवार लाल घटर जी कुछ तो खरीदो, आप तो कुछ खरीदी नहीं रहे हो, किसी की की खरीदना थी, लेकिन इस बचार की सारी की सारी लोगी मोधी जी ने खरीद ली, मोधी जी इतनी लोगी अकेले थोड़ी खालो करे एक लोगी मुझे देतो, जो पैसे लेना चाओ, लेलो मुझसे, चलो मनवार लाल घटर जी आपको अगर लोगी खाना इतना पसंद है, कोई एक लौकी मैं तुम्हें दे देता हूँ पैसे मुझे मत देना अगले बजार को मुझे लौकी दे देना खरीद कर और भाई लोगों वेडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो लेकिन मोदी जी समझ में नहीं आ रहा है अपनी इस बाटर पंप में हुआ क्या है यह पानी क्यों नहीं दे रहा है सही तरीके से एक तो इतनी मुस्किल से अपना लोग इस बाटर पंप डीजल इंजन को यहां खेट पर खीच कर लाए और यहां अगर जैसी अपना लोगों ने इसे चलाना शुरू किया यह तो पानी दे ही नहीं रहा है मुझे लग रहा है यह खराब हो गया रहूर ऐसा कैसे और यह बाटर पंप कैसे खराब हो जाएंगा अभी परसूं तो मैंने गाओं के पीछे बाले दूबीगा खेत में इस बाटर पंप से सिचाई की थी रहों तुम जरा डीजल इंजन को इस्टार्ट करना देखते हैं इस बार पानी आजा आहने हें लगता खेटों की सिजाई नहीं हो पाएगी क्या रेच Dale klar रहती है मोदी जी इतनी मेनत से इस बाड़ को यहां पर खेड खीच कर लाएं तो कम से कमिने ठीक तो कर लेने दीजिये हाद जब इनका बाड़ पंप नहीं पानी दे पाएगा तो केजरिवाल जी का बाटर पंप मगा लेंगे राहूल कैसे खाले पड़े हो इस डीजल इंजन को स्टार्ट करो खाले होने से काम नहीं जिलेगा मोधी जी मुझे इस डीजल इंजन को स्टार्ट करते करते मेरा हाथ तका जा रहा है लेकिन बाडर पंप में से पानी नहीं आ रहा है पता नहीं बाडर पंप में से पानी कब आएगा रहूल पानी आएगा आएगा जरूर आएगा डीजल इंजन को बार बार बंद करके बार बार स्टार्ट करते रहो एकदम पानी आ जाएगा इस बाडर पंप से और जब बाडर पंप से पानी आ जाएगा खेतों की सिचाई शुरू हो जाएगी लालू जी ज्यादा आवद मत करो थोड़ी देर रोगे रहो अगर मेरे बाडर पंप में से पानी नहीं आएगा मैं खुद यहां से बाडर पंप को हटा के ले जाओंगा फिर केजरिवाल जी के बाडर पंप को मग लालू जी तुम केजरी बाल ची का ही बाडर पंप मगा लो राहूल चलो अपने बाडर पंप को यहां से ले चलती और भाइनों को वीडियो को नैकरो चैनल को सब्सक्रेब करो योगे जी मुझे लगता है आज मोटी जी गिर जाएंगे मतलब इस दंगल की कुस्ती में चि पूरी तरीके से चित नहीं हुए उन्होंने राहुल की एक टांग को अपनी दोनों टांगों से फसा लिया यही उनका अगरीदा हो रहा है योगी जी यह तो तुम ठीकार है बौधेक। मोदी जी ने राहूल की टांग को अपनी दोनों टांगों से बुरी तरीके से फसा लिया अब वो चित होई नहीं पा रहे है राहूल तो उन्हें चित करने की पूरी कोसिस कर रहा है राहूल अब तुम हर कोसिस कर लो तुमारी हर कोसिस बेगा रहे हाला कि मैं नीचे जरूर आ गया था जमीन पर लेकिन चित नहीं हो पाऊंगा और इस दंगल के नियम के हिसाब से जब तक पहलमान पूरी तरीके से चित नहीं होता है तब तक पहलमान हारा हुआ नहीं माना जाता है यह मेरा आखरी दाओ था मैंने अपना आखरी दाओ चल दिया आमोदी जी बिल्कु भी चित नहीं हो पाऊगे लगता है तुम्हें चारों खाने चित करने का सबना सबना ही रह जाएगा नितीज कुमार जी आस तो मुझे ऐसा लगाता कि मोदी जी याद दंगल की इस कुस्ती में हार गए लेकिन फिलाल हारते वे लग नहीं रहे अरे सिबराज सिंग जी जी इ एक से एक नए दाउ जानती है ये इतने दाउं राहुल कहा जानता है और ये कुस्ती दाउं पेच का ही खेल होता है मुझे लगता है ये कुस्ती बराबर पर जूटेगी ना मोदी जी जी जीतेंगे ना राहुल जी देगा क्योंकि बहुत देर हो गई मोदी जी राहुल की कितना भी तगड़ा हो हमसे तगड़ाता हो राउल का नहीं हो सकता इस दंगल के हम बहुत पुराने खिलानी है कितने भी हम नीचे गिर जाए लेकिन हार नहीं मानेंगे अब देखो मैं नीचे गिर जरूर गया लेकिन हारा नहीं दंगल के इस केल में राउल से तो मैं इतनी आसानी से नहीं हारूंगा और भाई लोगो वीडियो को लें करो चैनल को सब्सक्राइब करो